हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, या जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं और काफ़ी अच्छी लंबाई में नज़र आ रही हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं इनकी फिंगर्स की थिकनेस को, जो इंडिकेट करती है अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को। अगर हम तर्जनी उंगली यानी गुरु फिंगर की लंबाई की बात करें तो यह फिंगर काफ़ी थिक होने के साथ साथ काफ़ी अच्छी लंबाई में भी नज़र आ रही है। इस तरह की स्ट्रेट और लंबी गुरु फिंगर का होना नेटिव को नॉलेजेबल बनाता है। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। अध्यात्म की तरफ भी ऐसे व्यक्ति की रुचि आपको जीवन में देखने को मिलेगी और दूसरों को गाइड करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आप जीवन में देख पाएंगे। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो इनकी गुरु फिंगर की तरह ही शनि फिंगर भी बहुत अच्छी लंबाई में और काफ़ी थिक नज़र आ रही है। शनि फिंगर का स्ट्रांग होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं। एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे नेटिव की आपको जीवन में देखने को मिलेगी और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से अच्छी तरक्की कर पाने में भी ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। अगर इनकी सूर्य फिंगर की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है और बहुत अच्छी लंबाई में है। सूर्य फिंगर की इस तरह की फॉर्मेशन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की क्रिएटिविटी का लेवल काफ़ी बेहतर होगा। ऐसे नेटिव के भीतर बहुत अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ भी आपको देखने को मिलेंगी और ऐसा नेटिव एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल जीवन में बना पाने में ज़रूर कामयाब होता है। लेकिन जिन लोगों की यह फिंगर यानी सूर्य फिंगर काफ़ी अच्छी लंबाई में होती है, ऐसे नेटिव थोड़े रिस्क टेकर स्वभाव के भी देखे जा सकते हैं। जीवन में रिस्क लेने से ऐसे व्यक्ति नहीं घबराते और कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी इनको रिस्क लेते हुए देखा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति कई बार अपने पैसों को, अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों की तरफ भी नेटिव की रुचि आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन दोनों फिंगर्स के बीच में एक अच्छा गैप आपको बनता हुआ नजर आएगा। सूर्य और बुध फिंगर के बीच में ऐसा गैप बनना नेटिव को काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का बनाता है। यहाँ पर बाकी की फिंगर्स के बीच में भी अच्छा गैप है, जिस वजह से थोड़ी खर्चीली पर्सनैलिटी भी रहेगी। ऐसे व्यक्ति काफी इंडिपेंडेंट होते हैं, अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, जो काम एक बार करने की ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही छोड़ते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव इनका फिंगर्स में बनने वाले गैप्स की वजह से देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो मरकरी फिंगर है बिल्कुल स्ट्रेट है, थोड़ी सी लो सेट फिंगर है लेकिन लंबाई में काफी अच्छी है। इस फिंगर की अच्छी लेंथ का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स और नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन अच्छा रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह फिंगर थोड़ा सा लो सेट हो रही है। अगर हम फिंगर्स के नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें इनकी गुरु फिंगर, इनकी शनि फिंगर और सूर्य फिंगर तीनों आपको काफी ऊपर नजर आएंगी, जबकि इनकी जो मरकरी फिंगर है वो काफी नीचे से शुरू होती हुई, जिस वजह से नेटिव की नेचर थोड़ी शाई रहने की संभावनाएं भी काफी अधिक देखी जा सकती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके माउंट्स को। सबसे पहले अगर हम गुरु पर्वत की यानी तर्जनी उंगली के नीचे का जो माउंट है इसकी बात करें तो आप देख पाएंगे यह काफी उठा हुआ है, काफी उभरा हुआ। ऐसा व्यक्ति जिनका गुरु पर्वत उठा हुआ हो बहुत नॉलेजेबल होता है, ज्ञानवान होता है। अध्यात्म के प्रति ऐसे व्यक्ति की रुचि आपको देखने को मिलेगी। ऐसा व्यक्ति अध्यात्म के क्षेत्र में और शिक्षा के क्षेत्र में यानी एजुकेशन फील्ड में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में भी जीवन में कामयाब देखा जा सकता है। इसके अलावा आपको कुछ ऐसी हल्की रेखाएं नजर आएंगी इनके गुरु पर्वत के ऊपर। इस तरह की रेखाओं को लाइंस ऑफ सिंपैथी के नाम से जाना जाता है। जब ऐसी रेखाएं गुरु पर्वत के ऊपर मौजूद होती हैं तो ऐसा व्यक्ति सिंपैथेटिक स्वभाव का रहता है। दूसरों के प्रति ऐसे व्यक्ति का जो नजरिया है, जो रवैया है, वो काफी अच्छा होता है। दूसरों की हेल्प करने वाली पर्सनैलिटी के तौर पर ऐसे व्यक्ति को देखा जा सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे इनके अंगूठे के ऊपर आपको एक यव का चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। यह एक इस तरह की जो आकृति है, जो आंख जैसी शेप यहाँ पर आपको बनती हुई नजर आ रही होगी। इस तरह की शेप को बुद्धाजाई यानी यव का चिन्ह कहा जाता है। अंगूठे के ऊपर ऐसा बुद्धाजाई का चिन्ह बन जाए तो ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है।
आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को बखूबी हो जाता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, ऐसी चीजों का आभास ऐसे व्यक्ति को पहले से ही हो सकता है। इसके अलावा एक और चिन्ह है जो यहाँ पर आपको नजर आएगा, यह जो क्रॉस का चिन्ह इनकी हार्ट लाइन यानी यह वाली रेखा हार्ट लाइन और यह वाली जो माइंड लाइन है, इनके बीच में यह जो क्रॉस का चिन्ह बन रहा है इसको मिस्टिक क्रॉस का चिन्ह कहा जाता है। और जिनके हाथ पर ऐसा मिस्टिक क्रॉस हो, ऐसे व्यक्ति की रुचि ओकल्ट साइंसेस में भी देखने को मिलेगी। जैसे यह एस्ट्रोलॉजी है, palmistry है, टैरो कार्ड्स, रेकी और जैसे न्यूमरोलॉजी है, वास्तुशास्त्र है, ऐसी चीजें जो हैं, जो गुप्त विद्याएं हैं, ऐसी चीजों की तरफ नेटिव का खिंचाव रहता है। ऐसा व्यक्ति किसी ऐसी विद्या को सीखने में भी सक्षम देखा जा सकता है। आप यहां पर देखेंगे जो शनि का माउंट है इनका हल्का सा दबता हुआ, शनि माउंट का दबना जीवन में संघर्ष को बढ़ाता है। ऐसे व्यक्ति के करियर की शुरुआत में थोड़ा संघर्ष रहता है। ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर काम करना पड़ सकता है। जीवन में शुरुआती दौर में काफी मेहनत करनी पड़ती है। इनकी शनि रेखा की बात की जाए तो यहां से ही शुरू होने वाली एक रेखा आपको इस तरह से आगे बढ़ती नजर आएगी, जिसकी वजह से नेटिव की जो प्रोग्रेस है वो लगभग 36 के आसपास की एज के बाद होती है। ऐसे व्यक्ति 36 वर्ष की एज के बाद काफी अच्छी तरक्की कर पाने में जीवन में कामयाब होते हैं। अगर हम यहाँ पर देखें इनके सूर्य पर्वत को, सूर्य माउंट हल्का सा दबता हुआ, लेकिन सूर्य रेखा यहाँ पर मौजूद है, जिस वजह से ऐसा व्यक्ति लेटर एज में पहुंचकर बहुत अच्छी पहचान सोसाइटी में बना लेता है। लेकिन इस माउंट का दबना इंडिकेट करता है कि जीवन में यश की कमी रह सकती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन, कोई इनाम नहीं मिल पाता। अगर हम इनके मरकरी माउंट की बात करें तो आप देख पाएंगे यह उभरा हुआ माउंट आपको नजर आएगा। इस तरह का उभरा हुआ माउंट हो और यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट और लंबी हो तो ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन अच्छा होता है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में बिजनेस के माध्यम से अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब होता है। पूर्वानुमान की अच्छी क्षमता ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती है और ऐसे नेटिव की जो कैलकुलेशंस हैं वो भी काफी अच्छी आपको देखने को मिलेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी मेजर लाइंस को। आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो लाइन ऑफ हार्ट है कुछ इस तरह से चल रही है और एक ब्रांच बीच में से निकलकर एक वी टाइप का सिंबल जिसको विष्णु चिन्ह कहा जाता है वो बनाती हुई आपको नजर आएगी। हार्ट लाइन के अंत में ऐसा चिन्ह बन रहा हो तो ऐसा व्यक्ति अगर अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो खूब तरक्की पाता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर इस तरह का वी चिन्ह बन रहा हो, गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश जीवन में करने लगे तो बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। ओवरऑल हार्ट लाइन यहाँ पर थोड़ी शैलो होती है, आपको नजर आएगी बिल्कुल अंत में चलकर, जिसकी वजह से नेटिव को 50 की एज के बाद कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज का सामना भी करना पड़ेगा, जैसे ब्लड प्रेशर, थायराइड, कोलेस्ट्रॉल, ऐसी जो दिक्कतें हैं, जो हार्ट से जुड़ी समस्याएं हैं, वो नेटिव को कुछ परेशानियां 50 की एज के बाद दे सकती हैं। अगर हम इनकी मस्तिष्क रेखा की बात करें तो झुकी हुई माइंड लाइन का यहाँ पर होना नेटिव की ओवर थिंकिंग को इंडिकेट करता है। आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर ड्रॉ कर कर कुछ इस तरह की इनकी जो मस्तिष्क रेखा है आपको नजर आएगी। एक ब्रांच निकलकर एक बड़ा फोर्क बना रही है। इस तरह के फोर्क को राइटर्स फोर्क कहा जाता है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसा फोर्क बन रहा हो और जो मेन माइंड लाइन की ब्रांच है वो चंद्र पर्वत की तरफ यानी इस तरफ मून माउंट की तरफ झुक रही हो, तो ऐसे व्यक्ति की जो ओवर थिंकिंग है वो काफी ज्यादा रहेगी। ऐसे व्यक्ति बहुत ज्यादा कल्पनाशील होते हैं। अगर ऐसा व्यक्ति किसी क्रिएटिव काम, काम में चला जाए, जैसे लिखने का काम है, राइटिंग है, डिजाइनिंग है, डेकोरेशन है, या कोई भी ऐसा काम जहां पर क्रिएटिविटी का इस्तेमाल होता हो, तब यह रेखा नेटिव को लाभ दे सकती है। ऐसा व्यक्ति अच्छा आर्टिस्ट बन सकता है, अच्छा राइटर बन सकता है। इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति कोई भी क्रिएटिव काम अपने जीवन में नहीं करता, चाहे वो काम हॉबी के लिए क्यों ना हो, तो ऐसे नेटिव को ओवर थिंकिंग की समस्या होती है जिनकी मस्तिष्क रेखा झुकी हुई हो। यह ब्रांच नीचे चंद्र की तरफ चल रही है, जिस वजह से ओवर थिंकिंग, ओवर इमेजिनेशन की समस्याएं, परेशानियां दे सकती हैं। नेटिव को थोड़ा तनाव और स्ट्रेस रहने की संभावनाएं भी काफी अधिक इस तरह की रेखा की वजह से बढ़ जाती हैं। आप देखेंगे यहाँ पर कुछ स्ट्रेस लाइंस इनकी रेखाओं को क्रॉस करती हुई, काटती हुई, इस तरह की स्ट्रेस लाइंस का हाथ में होना जीवन में स्ट्रेस को इंडिकेट करता है, जबकि इनकी जो लाइन ऑफ लाइफ है आपको यहाँ पर काफी अच्छी और लंबी नजर आएगी। इस तरह की लंबी जीवन रेखा का होना एक लंबी एज को इंडिकेट करता है। लगभग 75 के आसपास की एज ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनके हाथ में इस तरह की एक स्पष्ट और लंबी जीवन रेखा मौजूद हो। आप यहां पर देख पाएंगे इनका जो वीनस माउंट है, यानी यह वाला एरिया जो अंगूठे के नीचे का एरिया रहता है, काफी उठा हुआ है। उभरा हुआ शुक्र पर्वत जीवन में हर तरह की सुख सुविधाओं को दर्शाता है। ऐसे नेटिव को अपनी लाइफ में हर तरह की कंफर्ट्स मिल जाती हैं, लेकिन यहाँ पर आपको छोटी-छोटी बारीक ऐसी आड़ी रेखाएं भी शुक्र पर्वत के ऊपर नजर आएंगी, जिनकी वजह से रिलेशनशिप्स में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। नेटिव को पारिवारिक चिंताओं की वजह से भी कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कुछ ना कुछ चिंताएं अपने परिवार को लेकर, अपने फैमिली मेंबर्स को लेकर या अपने रिलेशनशिप्स को लेकर नेटिव को परेशानियां दे सकती हैं।
अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे चंद्र का एरिया हल्का सा कमजोर होता हुआ, यहाँ पर भी आपको काफी सारी छोटी-छोटी आड़ी रेखाएं नजर आ रही होंगी, जिनकी वजह से नेटिव को एंग्जाइटी की प्रॉब्लम रह सकती है। काफी ट्रैवल भी जीवन में करना पड़ता है, लेकिन बेचैनी और एंग्जाइटी की समस्या का सामना इस तरह की रेखाओं की वजह से देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।